अरे तो आ गए आप, कैसे हो? I hope कि तुम सब बहुत बढ़िया होगे और तुम्हारी पढ़ाई भी एकदम फर्स्ट क्लास चल रही होगी। और आपको आपकी पढ़ाई में हेल्प करने के लिए we are back with our new lecture of CMA foundation paper number one. और आज अपन चालू कर रहे हैं स्टडी नोट नंबर वन, जो कि बात करता है अपना बेसिक कॉन्सेप्ट्स ऑफ इकोनॉमिक्स के बारे में। तो देखते हैं, समझते हैं कि ये स्टडी नोट अपना क्या बातें करता है, क्या सारे टॉपिक्स और कॉन्सेप्ट्स हमको इस चैप्टर के अंदर में पढ़ने हैं। तो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं अपना काम।
जय श्री राम।
ओके, तो फाइनली अपन आज स्टार्ट करने वाले हैं अपना स्टडी नोट नंबर वन, जिसका नाम क्या है एक बार सब लोग बोल देंगे, बेसिक कॉन्सेप्ट्स ऑफ इकोनॉमिक्स। यानी इकोनॉमिक्स क्या है, उसके जो बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट्स है जो आपने इलेवन ट्वेल्थ क्लास में पढ़ा होगा, वो सारी बातें अपन इस स्टडी नोट में जो है वो डिस्कस करने वाले हैं। बट बिफोर मैं इस लेक्चर को स्टार्ट करूं, आपको टॉपिक्स पढ़ाना चालू करूं, उसके पहले जो स्टूडेंट्स हैं जो नए हमारे चैनल पे हैं तो उनके लिए मैं कुछ दो तीन बातें यहाँ पे फिर से बताना चाहूंगा, जो मैं जनरली हर वीडियो में बोलता हूं कि इस चैनल के ऊपर आप लोगों को सीएमए फाउंडेशन रिलेटेड बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी। ऑलरेडी इस स्टडी नोट नंबर वन को अगर आज की डेट में छोड़ दे तो सारे के सारे चैप्टर टू से लेके एट तक सारे के सारे पूरे कवर्ड हैं। इसके साथ ही साथ मैनेजमेंट में भी चार जो आपके स्टडी नोट है उसमें से तीन हमारे कवर हैं, एक इस स्टडी नोट के बाद अपन कवर करने वाले हैं। उसी के साथ एथिक्स का जो आपका पार्ट है पूरा का पूरा थर्टी नंबर का, वो भी हमारे चैनल पे कवर है, वो भी सिर्फ और सिर्फ तीन सिंपल वीडियोस में, ठीक है। उसके अलावा क्लास इलेवन ट्वेल्थ के कुछ कुछ आपको लेक्चर्स यहाँ पे मिल जाएंगे, तो आपके जो भी जूनियर्स हैं आप उनको रिकमेंड कर सकते हो अगर आपको हमारा पढ़ाया हुआ तरीका समझ में आता है। इसी के साथ साथ आपके जो और भी भाई बहन होंगे जो सीए या सीएस कर रहे होंगे तो उसके रिलेटेड भी हमने बहुत सारी वीडियोस जो है इस चैनल के ऊपर डाल रखी है, तो आप उनको भी रिकमेंड कर सकते हो। साथ ही साथ ये जो नोट्स आपको दिख रहे होंगे आपकी स्क्रीन के ऊपर, इसको भी हम शेयर कर देते हैं अपने टेलीग्राम चैनल में, तो जो ये आपको नोट्स दिख रहा है ये आपको हमारे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, लिंक जिसकी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अगर डिस्क्रिप्शन से नहीं जाना चाहते हो तो टेलीग्राम में भी सिंपल सर्च करोगे Gyaani Academy, वहां पे भी आ जाएगा। आगे अपडेट्स के लिए आपको इंस्टाग्राम पे भी हम लोग को फॉलो कर सकते हो, ठीक है। तो वीडियोस का क्या है कैसे सारे अपडेट्स हम वहां पे देते रहते हैं, क्लियर है। अच्छा, एक बात और ध्यान रखना, ये जो स्टडी नोट नंबर वन है इसका नोट जब सारी की सारी वीडियोस पूरी आ जाएंगी लाइन से, ठीक है, हमारे यूट्यूब चैनल में, तभी हम टेलीग्राम पे अपलोड करते हैं। प्रॉपर हमारा प्रोसेस है, पहले पूरे चैप्टर की लिंक्स आपको देंगे, उसके बाद हम लास्ट में अपनी फाइल अपलोड करते हैं। तो ये जो पर्टिकुलर हमारा स्टडी नोट है ये पांच पार्ट में टोटल आने वाला है। कौन से पार्ट में क्या टॉपिक्स कवर होंगे वो आपको थंबनेल में दिख जाएगा, तो आपको ढूंढने करने की भी बाद में जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। करेक्ट पांच पार्ट में आने वाला है। वो पार्ट मैं कितनी जल्दी जल्दी डालता हूँ ये सब आपके प्यार पे डिपेंड करता है। आप जितना अच्छा रिस्पॉन्स दोगे, जितना लाइक्स और कमेंट करोगे, ठीक है, जितना ज्यादा मेरी वीडियोस को देखोगे, शेयर करोगे, मैं उतनी ही जल्दी वीडियोस यहाँ पे डालते रहूंगा। तो जब तक पूरे पांच पार्ट नहीं आ जाते हैं, ठीक है, नोट्स टेलीग्राम पे अपलोड नहीं होंगे। ये हमारा एक छोटा सा प्रोसीजर है, पूरे पांचों पार्ट्स हो जाएंगे, उसके बाद आपको बोलना नहीं पड़ेगा, टेलीग्राम पे आपको हमारे नोट्स मिल जाएंगे, ठीक है। क्लियर हो गया? हाँ जी सर, क्लियर हो गया। तो चलो अब अपन टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। पहला टॉपिक या आखिरी टॉपिक इस लेक्चर का, आज के लेक्चर का जो अपन डिस्कस करने वाले हैं वो है definition and scope of economics.
आज के इस पर्टिकुलर लेक्चर में हम इकोनॉमिक्स क्या है समझेंगे, एक छोटा सा इंसाइट लेंगे, और इकोनॉमिक्स में लोगों ने, बड़े-बड़े इकोनॉमिक्स ने कितने टाइप्स की डेफिनेशन दी है, क्या सारी बातें डिस्कस की, उनका व्यू पॉइंट क्या था इकोनॉमिक्स को लेते हुए, वो अपन समझने की कोशिश करेंगे और प्यारे तरीके से इस आज के क्लास को अपन एंड कर देंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्लास में उसके आगे के अपन टॉपिक्स पढ़ने वाले हैं, बट आज जो हम पूरा कवर करने वाले हैं वो है इकोनॉमिक्स का इंट्रोडक्शन और इकोनॉमिक्स की वेरियस काइंड्स ऑफ डेफिनेशन। अगर तुमको ये टॉपिक नहीं पढ़ना है तुम नेक्स्ट टॉपिक नेक्स्ट वीडियो पे स्किप कर सकते हो। क्लियर हो गया? बट जिनको एकदम बेसिक स्क्रैच से समझना है ध्यान से देखते जाना, सुनते जाना। तो सबसे पहले इकोनॉमिक्स होता क्या है सर? ये जो वर्ड है इकोनॉमिक्स, इसका मीनिंग क्या है, ये वर्ड आया कहां से? तो भैया ये जो इकोनॉमिक्स है ये दो ग्रीक वर्ड से आया है। पहला ग्रीक वर्ड है ओकियोस जिसका मतलब होता है हाउस होल्ड, और दूसरा है नेमेन जिसका मतलब क्या है मैनेजमेंट। नमन नहीं, नेमेन। ठीक है, पहला वर्ड कौन सा? ओकियोस, दूसरा मतलब नेमेन। ओकियोस का मीनिंग क्या है? हाउस होल्ड, नेमेन का मतलब मैनेजमेंट। दोनों को मिला दो तो क्या हो गया? हाउस होल्ड मैनेजमेंट। ठीक है, तो ये जो ग्रीक वर्ड्स हैं इनको मिला जुला के अपन ने इंग्लिश में थोड़ा कॉपी पेस्ट किया और वर्ड आ गया अपना इकोनॉमिक्स। कौन से वर्ड से? ग्रीक वर्ड से। कौन से दो ग्रीक वर्ड? ओकियोस और नेमेन। उनका मीनिंग क्या है? हाउस होल्ड और मैनेजमेंट। सर आप इसको रिपीट क्यों कर रहे हो? भैया इससे एमसीक्यू क्वेश्चन बन सकता है। नोट में दिख रहा होगा ऑलरेडी रेड से मैंने उसको हाईलाइट करके रखा हुआ है, तुमको इतनी भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं क्या इंपॉर्टेंट है क्या नहीं है। जो भी सारा इंपॉर्टेंट है, जो भी रिवीजन करने में आपको हेल्प करेगा, फटाफट ऊपर से देख के तुम्हारा पूरा चैप्टर रिवाइज हो जाएगा। सारी चीजों को मैंने रेड में हाईलाइट करके रखा है, जिस भी चीजों से आपके एमसीक्यू क्वेश्चन बन सकते हैं सारी चीजें यहाँ पे इंपॉर्टेंट आपको हाईलाइट में मिल जाएगी। तो मेक श्योर कि आप भैया वीडियो पूरा देखो, समझो और नोट्स को टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर लेना। ब्लैक एंड व्हाइट भी प्रिंट निकालोगे तो बोल्ड है, इजीली आइडेंटिफाई हो जाएगा, टेंशन लेने की कोई भी जरूरत नहीं है। स्टडी पे फोकस करो। तो इकोनॉमिक्स जो वर्ड है कहां से निकला है? दो ग्रीक वर्ड से, जिसमें पहला है ओकियोस जिसका मतलब होता है हाउस होल्ड, ठीक है, हाउस होल्ड यानी घर परिवार, और दूसरा है नेमेन जिसका मतलब होता है मैनेजमेंट। दस economics means household management, यानी घर को कैसे चलाना है, ये इकोनॉमिक्स का जो बेसिक मीनिंग था। जब ये बहुत आज से तीन चार सौ साल पहले डिराइव हुआ था तब इसका ये बेसिक मीनिंग था कि सिंपल हमको घर को कैसे चलाना है, कैसे मैनेज करेंगे एक हाउस होल्ड को, आसपास अपने सोसाइटी को, उसको क्या बोल दिए? इकोनॉमिक्स। आज के करंट सिनेरियो में अगर मैं बात करूं तो मीनिंग इकोनॉमिक्स का बहुत ही ज्यादा अलग है, बहुत ज्यादा वास्ट है, बहुत सारी डेवलपमेंट हो चुकी है। बट जो इसका मूल मीनिंग, फर्स्ट प्राइमरी मीनिंग जो है इकोनॉमिक्स का, वो है अपना हाउस होल्ड मैनेजमेंट, जो कहां से आया है? ग्रीक के दो वर्ड ओकियोस और नेमेन से आया है। ठीक है।
ठीक है।
The term economics was first used by Marshall in 1890 in his famous book Principles of Economics. ठीक है, तो हमारे जो मार्शल बाबा हैं भैया, एल्फ्रेड मार्शल बाबा, इन्होंने नाइनटीन, नाइनटीन बार बार निकल रहा है, इन्होंने 1890 में एक बुक लिखी थी जिसका नाम था प्रिंसिपल ऑफ इकोनॉमिक्स, और उसमें ये इकोनॉमिक्स वर्ड है इसका सबसे पहली बार जिक्र हुआ था। ठीक है, बहुत अच्छी बात है। The main economic problem is to transform society's resources into consumable commodities by using productive technology. It is a problem because human wants are unlimited and society's resources are limited. So the central task of economics is to decide how much of which commodities are to be produced for the optimum satisfaction of human wants. अब यहाँ पे इकोनॉमिक्स को थोड़ा सा और डीप में ले जाके बता रहे हैं कि भैया इकोनॉमिक्स में हम करते क्या है, बेसिकली इकोनॉमिक्स क्या है। तो इकोनॉमिक्स क्या है, इसमें अपन क्या पढ़ते हैं सर? स्केर्सिटी ऑफ रिसोर्सेज को अपन पढ़ते हैं। इलेवेंथ में पढ़ा था माइक्रो इकोनॉमिक्स। इकोनॉमिक्स की सेंट्रल प्रॉब्लम क्या है, मेन प्रॉब्लम क्या है, इकोनॉमिक्स हमको पढ़ने की जरूरत क्यों पड़ती है, क्यों? क्योंकि सोसाइटी में जो हमारे पास रिसोर्सेज हैं वो लिमिटेड है, ह्यूमन की वांट्स जो है वो अनलिमिटेड है, ठीक है। हमारे पास जेब में होता है एक हजार रुपए, बट दिमाग में अरमान होते हैं दस हजार रुपए के, एक एक करोड़ के अरमान होते हैं, ठीक है। तुम्हारा भी ड्रीम होगा बड़ा सा घर लेंगे, लैम्बोर्गिनी चलाएंगे, रोल्स रॉयस खरीदेंगे, बट जेब में कितने पैसे हैं सर, उसके चक्के के लेने के भी पैसे नहीं है। तो यहाँ पे आके हमारी दिक्कत फंस जाती है कि हमारे पास जो रिसोर्सेज हैं, तुम्हारे केस में रिसोर्स क्या हो गया, पैसा, वो क्या है, लिमिटेड है, बट तुम्हारी इच्छाएं क्या है, अनलिमिटेड है। बड़ा सा गाड़ी हो, ठीक है, बहुत बड़ा बंगला हो, प्राइवेट स्विमिंग पूल हो, एक प्राइवेट जेट हो, अंबानी के साथ मीटिंग हो, तो ये सब क्या है, तुम्हारी वांट्स है जो कभी खत्म नहीं होगी। अंबानी के साथ तुम्हारी मीटिंग हो जाएगी, बोलोगे यार अब इलॉन मस्क के साथ मीटिंग अपने को करनी है, अब मंगल जा ग्रह पे जाके अपने को पार्टी करनी है, तो वांट्स क्या है, अनलिमिटेड है, ये कभी खत्म होने नहीं वाले। बट रिसोर्सेज क्या है हमारे पास, वो बहुत ही ज्यादा लिमिटेड है। अब उन रिसोर्सेज को आप कितने प्रॉपर तरीके से यूटिलाइज कर सकते हो कि आपको भी सेटिस्फैक्शन मिले, आपका भी काम हो जाए, अननेसेसरी कोई बहुत ज्यादा वेस्टेज ना हो या कोई बहुत ज्यादा आपको टेंशन ना लेनी पड़े। इसी को अपन पूरा पढ़ते हैं किसके अंदर, इकोनॉमिक्स के अंदर। बोलो जोर से, किसके अंदर पढ़ते हैं? इकोनॉमिक्स के अंदर पढ़ते हैं कि लिमिटेड रिसोर्सेज में हम जो हमारी अनलिमिटेड वांट्स हैं उसको किस तरीके से हम प्रॉपर वे में फुलफिल कर सकते हैं। जाहिर सी बात है वांट्स है अनलिमिटेड है, हर कोई वांट पूरी नहीं की जा सकती, ठीक है, हर वांट पूरी नहीं की जा सकती, बट जो बेसिक जरूरतें हैं उसको क्या हम पूरी कर सकते हैं, कर सकते हैं। देख लो क्या कुछ लग्जरी नीड्स है वो पूरी कर सकते हैं क्या, किस तरीके से पूरी होंगी, ये सारी चीजें कहाँ पढ़ते हैं अपन, इकोनॉमिक्स में पढ़ते हैं। तो वही चीज यहाँ पे बोल रहा है कि इकोनॉमिक्स की जो मेन जड़ है, जो मेन कॉन्सेप्ट है जिसके ऊपर इकोनॉमिक्स टिका है, वो क्या है कि रिसोर्सेज लिमिटेड है बट वांट्स क्या है, अनलिमिटेड है। तो उन रिसोर्सेज को कितने अच्छी तरीके से यूटिलाइज करें कि हमारी जो वांट्स है वो भी फुलफिल हो जाए और रिसोर्सेज भी हमारे पास पड़े रहें। इसी को क्या बोला गया है शास्त्रों में, इकोनॉमिक्स बोला गया। क्लियर हो गया हाँ जी सर, इकोनॉमिक्स क्लियर हो गया। अब डेफिनेशंस पे आते हैं इकोनॉमिक्स की, ठीक है। Over the period of time क्या होता है कि इकोनॉमिक्स में भैया लोगों ने सोच विचार किया, रिसर्च की, ठीक है, और धीरे धीरे जो आज अपन मॉडर्न डे इकोनॉमिक्स जो देख रहे हैं, जो बातें अपन समझ रहे हैं, देख रहे हैं आसपास में, वो धीरे धीरे कैसे डेवलप हुआ उसका एक पूरा प्रोसीजर है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा वाली है डेफिनेशन ऑफ इकोनॉमिक्स, बट इसको अपन इवोल्यूशन ऑफ इकोनॉमिक्स भी बोल सकते हैं। अब मैं आपको एक स्टोरी के फॉर्म में बताने वाला हूं कि इकोनॉमिक्स धीरे धीरे ग्रो कैसे हुआ, ठीक है। टोटल आपको चार्ट में दिख रहा होगा चार फेजेस में जो है हमारा इकोनॉमिक्स ग्रो हुआ है, ठीक है। इसको अपन डेफिनेशन भी बोल सकते हैं, बट अभी तुम थोड़ा सा मेरे तरीके से अपने आप को मोल्ड करो, इसको समझो कि इकोनॉमिक्स की ग्रोथ है। चार स्टेजेस में इकोनॉमिक्स धीरे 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 कैसे बढ़ता गया उस तरीके से समझो। पहला है वेल्थ सेंटर्ड, दूसरा है वेलफेयर, तीसरा है स्केयरसिटी और चौथा है अपना ग्रोथ। क्या? पहला है वेल्थ, दूसरा क्या है वेलफेयर, तीसरा क्या है स्केयरसिटी और चौथा है अपनी ग्रोथ, ठीक है। तो इन चार पार्ट में जो इकोनॉमिक्स है वो धीरे धीरे इवॉल्व होता गया। सबसे पहला स्टेज आया अपना वेल्थ सेंटर्ड डेफिनेशन, यानी जो हमारे स्टार्टिंग के टाइम के जो इकोनॉमिस्ट हुए, ठीक है, स्टार्टिंग के टाइम के इकोनॉमिस्ट हुए कौन कौन, एडम स्मिथ और जेबी से। हालांकि और भी बहुत सारे हैं बट इन दो को हम अपन मेन फोकस में लेके चलेंगे। कौन कौन, एडम स्मिथ और जेबी से। सर नाम याद रखना जरूरी है क्या? बिल्कुल जरूरी है। एमसीक्यू क्वेश्चन पूछ सकता है कि वेल्थ सेंटर्ड डेफिनेशन किन इकोनॉमिस्ट ने दी थी, मुझे बताओ, ठीक है। तो ये ऐसा क्वेश्चन आ सकता है, तो इसीलिए नाम याद रखना जरूरी है।
आते हैं टॉपिक पे कि वेल्थ सेंटर्ड डेफिनेशन, अब ये क्या है। तो जो स्टार्टिंग फेज के जो फर्स्ट इकोनॉमिस्ट हुए हमारे, ठीक है, अपनी स्टोरी के फर्स्ट इकोनॉमिस्ट जो है, उन्होंने सोचा, समझा, बुद्धि लगाई कि सर इकोनॉमिक्स आखिर है क्या, ठीक है। तो उन्होंने सोचा कि यार इकोनॉमिक्स मतलब अपन देख रहे हैं घर को मैनेज करना है, घर मैनेज कैसे होता है, रिसोर्सेज से होता है। रिसोर्सेज आते कैसे हैं, तो रिसोर्सेज बट ऑब्वियस बात है, पैसा खर्चा करोगे रिसोर्सेज आते हैं। तो इकोनॉमिक्स का मतलब क्या होगा, कहीं ना कहीं पैसे से इसका कुछ ना कुछ रिलेशन है। क्या इकोनॉमिक्स का पैसे से कहीं ना कोई कुछ इंटरलिंक है। तो बस उन्होंने इसी पॉइंट को फोकस किया कि भैया हमको रिसोर्सेज चाहिए, रिसोर्सेज कहाँ से आएंगे, पैसे से आएंगे। तो इकोनॉमिक्स मतलब कहीं ना कहीं पैसा हो गया। क्लियर हो रही है बात, समझ में आ रहा है। तो उन्होंने इसी मनी फैक्टर पे, मॉनेटरी बेसिस पे, वेल्थ पे फोकस करके अपने साइड से इकोनॉमिक्स की डेफिनेशन दी जो उनको अपने समय में समझ में आया। क्लियर हो गया? हाँ जी सर, क्लियर हो गया। तो वेल्थ सेंटर्ड डेफिनेशन क्या है, अब देखते हैं आगे। Almost all classical economics, classical मतलब ये पुराने टाइम के इकोनॉमिक्स, कौन से, ये पुराने टाइम के इकोनॉमिस्ट को क्या बोलते हैं, क्लासिकल इकोनॉमिस्ट। उन्होंने क्या फॉलो किया, वेल्थ डेफिनेशन को फॉलो किया। यानी उनका क्या मतलब, इकोनॉमिक्स मतलब वेल्थ है, वेल्थ को कैसे क्रिएट करोगे, कैसे प्रॉपर यूटिलाइज करोगे, इतना ही इकोनॉमिक्स का स्कोप है, ठीक है। यहां तक कि वो सोच पाए, ठीक है। तो आगे it is mostly associated with JB Say और Adam Smith. Adam Smith was called father of economics, ठीक है। एडम स्मिथ को क्या बोलते हैं, फादर ऑफ इकोनॉमिक्स। अब यहाँ पे कंफ्यूजन आ सकता है, ध्यान देना। एक है फादर ऑफ इकोनॉमिक्स और एक है फादर ऑफ मॉडर्न इकोनॉमिक्स, ठीक है। एक क्या है फादर ऑफ इकोनॉमिक्स, जो कौन है, एडम स्मिथ। दूसरे होते हैं फादर ऑफ मॉडर्न इकोनॉमिक्स, तो वो दूसरे हैं, कौन है, आपको गूगल करना है, कमेंट सेक्शन में आपको आंसर देना है, जिसका आंसर सही होगा हमारे तरफ से उसको हार्ट मिलेगा, ठीक है। ध्यान रखना फादर ऑफ इकोनॉमिक्स अलग है, फादर ऑफ मॉडर्न इकोनॉमिक्स अलग है। अब इकोनॉमिक्स कौन है, Adam Smith. Father of modern economics किसको बोला जाता है, ये आपको कमेंट करना है, ठीक है। तो जो एडम स्मिथ थे, the name of the book written by Adam Smith is an inquiry into the nature and causes of wealth of nation, जो कब लिखे थे, 1776 में। उसमें एडम स्मिथ ने डीलिंग किया इकोनॉमिक्स को from political economy and explained it in a scientific manner, ठीक है। तो अपनी बुक में उन्होंने इकोनॉमिक्स को पॉलिटिकल इकोनॉमी के साथ रिलेट किया, लिंक किया और थोड़ा बहुत उसमें साइंटिफिक मैनर में तड़का लगा के लोगों को एक्सप्लेन करने की कोशिश की, हालांकि कि इकोनॉमिक्स है क्या। अकॉर्डिंग टू जेबी से, जेबी से क्या बोलते हैं कि economics is the study of science of wealth, wealth की साइंस को समझना। जैसे मैंने तुमको पहले बोला कि इकोनॉमिक्स का मेन मतलब कहां से चालू हुआ, हाउस होल्ड मैनेज करना, ठीक है, हाउस होल्ड को मैनेज करना। मैनेज करने के लिए क्या चाहिए, रिसोर्सेज चाहिए, मैन पावर चाहिए, जो दोनों कहां से आएंगे, पैसे से आएंगे। तो उनकी सोच वहीं तक गई। तो उन्होंने वेल्थ के ऊपर ही खेल के डेफिनेशन दी क्या कि economics is the study of, economics is the study of science of wealth, यानी वेल्थ समझ लिए तो इकोनॉमिक्स समझ लिए। उसी चीज को एडम स्मिथ ने बोला कि economics is the science which deals with wealth, ठीक है। साइंटिफिक मैनर में थोड़ा उन्होंने एसोसिएट करके बताया कि इकोनॉमिक्स एक ऐसी साइंस है जो वेल्थ के साथ डील करती है। सर साइंस मतलब क्या होता है, तो ये हम अपने नेक्स्ट किसी लेक्चर में समझेंगे जहां अपन पढ़ रहे होंगे कि इकोनॉमिक साइंस है, आर्ट है, क्या चीज है, ठीक है। तो अभी के लिए इसको अपन यहाँ पे छोड़ते हैं, समझ लो अभी बस इतना कि इकोनॉमिक्स को उन्होंने वेल्थ से डिनोट किया और बोला कि इकोनॉमिक्स एक ऐसी साइंस है जो कहीं ना कहीं वेल्थ से जाके इंटरलिंक होती है। वंस हमने वेल्थ समझ लिया तो हम इकोनॉमिक्स भी समझ जाएंगे।
अब according to the above definition और थोड़ा सा एनालिसिस करने पे क्या समझ में आया कि economics explain how wealth is produce, consumed, exchange and distribution. थोड़ी देर पहले ही मैंने बोला कि वेल्थ कैसे बनानी है, कैसे ग्रो करना है, कैसे बांटना है, वही चीज यहाँ पे लिखी कि वेल्थ कैसे प्रोड्यूस होती है, कैसे कंज्यूम यानी खत्म होती है, कैसे उसको अपन एक्सचेंज करते हैं, गुड्स के बदले में मनी करेंसी अपन एक्सचेंज करते हैं, और कैसे वेल्थ को अपन डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। तो ये बताता है यहाँ पे। फिर according to Adam Smith man is a economic man, एक मैन, एक आदमी क्या एक इकोनॉमिक आदमी है यहाँ पे। Economics is a science of study of wealth होनी, यानी इकोनॉमिक्स क्या है, वेल्थ के पीछे की साइंस को समझता है कि ये वेल्थ आखिर बनती कैसे है, ग्रो कैसे होती है, बढ़ा कैसे सकते हैं, कम कैसे होती है। क्लियर। नेक्स्ट है this definition deals with the causes behind the creation of wealth. Clear है। It only considers material wealth. ठीक है, किसको कंसीडर करती है, सिर्फ और सिर्फ मटेरियल वेल्थ को। मटेरियल वेल्थ मतलब क्या, मटेरियल मतलब क्या, मटेरियल वेल्थ यानी ऐसी चीज जिसमें ग्रेविटी हो, जो आपको समझ में आए, जो जिसका आपकी जिंदगी के ऊपर कुछ ना कुछ इंपैक्ट हो, भारी चीज, हैवी चीज, उसको क्या बोलते हैं अपन, मटेरियल। फॉर एग्जांपल कैसे दस रुपए हो सकता है आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं हो, कभी जेब से गिर गया ठीक है, थोड़ा सा उदास हो लोगे बट चला लोगे, ठीक है, बट वहीं उसकी जगह दो हजार रुपए आपकी जेब से गिर गया या आपका आईफोन नीचे गिर के टूट गया तो आपको बहुत ज्यादा दुख होगा। क्यों? क्योंकि वो आईफोन या वो दो हजार रुपए का नोट आपके लिए मटेरियल था, वो आपको चुभने वाला था, आपके लिए इंपॉर्टेंट था। ऐसी चीज को अपन क्या बोलते हैं, मटेरियल बोलते हैं। वेरेस क्या, दस रुपए का नोट गिर गया, ठीक है कोई दिक्कत नहीं यार, चलते जा रहे हो, पुरानी चप्पल थी, झूठे थे, घिस के फट गए, तो आपको उतना ज्यादा दुख नहीं होगा। क्यों? क्योंकि वो चीज आपके लिए मटेरियल नहीं थी, यानी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं थी। तो इंपॉर्टेंट चीज को यहाँ पे क्या बोल दिया, मटेरियल वेल्थ यहाँ पे हो गया। ठीक है, तो जो इकोनॉमिक्स है वो किससे रिलेट करता है, सिर्फ और सिर्फ मटेरियल वेल्थ से रिलेट करता है। अब जब ये wealth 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 economics मतलब वेल्थ वेल्थ लेके चल रहे थे, तो बाकी के भी कुछ इकोनॉमिस्ट हैं, उन्होंने इनकी बुक पढ़ी, डेफिनेशंस पढ़ी, उन्होंने बोला कि भैया इकोनॉमिक्स मतलब वेल्थ हो गया, ये तो कुछ समझ में नहीं आ रहा। ठीक है, आप बोल रहे हो आपको घर चलाने के लिए रिसोर्स चाहिए, रिसोर्स कहाँ से आएंगे, वेल्थ से आएंगे, पैसे से आएंगे, तो इकोनॉमिक्स मतलब वेल्थ हो गया। बट आप ये भी तो देखो कि वो रिसोर्सेज को आप यूटिलाइज कर रहे हो, ठीक है, वो रिसोर्सेज को आप यूटिलाइज कर रहे हो जिससे आपका क्या हो रहा है, भला हो रहा है, तो ये भी तो इकोनॉमिक्स के दायरे के अंदर आ रहा है। आप पीछे जा रहे हो बट फॉरवर्ड लुकिंग आप देख ही नहीं रहे हो। सामान खरीदने के लिए आप पीछे गए बट सामान को यूज करोगे ना, सामान खरीद क्यों रहे हो, आपका रिसोर्सेज को डिप्लॉय करने के पीछे रीजन क्या है, ताकि इससे आपको कुछ ना कुछ फायदा हो। ठीक है, चॉकलेट खाते क्या मिलता है, सेटिस्फेक्शन मिलता है। गाड़ी खरीदते क्यों खरीदते हैं कि भैया हमको ऑटो ऑटो में ट्रेवल नहीं करना पड़ेगा, हमारे कुछ ना कुछ पैसे यहाँ पे बचेंगे। तो उस रिसोर्स से जुड़ा जो बेनिफिट है, जिस वेलफेयर के लिए आप अपने वेल्थ को यूज कर रहे हो, वो भी तो इकोनॉमिक्स के अंदर में आएगा, ये भी तो सोचो। ठीक है, तो इस बेसिस में कि सिर्फ और सिर्फ इकोनॉमिक्स को ये बोल देना कि बस वेल्थ ही इकोनॉमिक्स है, वेल्थ समझ लिए तो इकोनॉमिक्स आपकी कंप्लीट हो गई, ये पूरी तरीके से गलत बात है। ऐसा किन्होंने बोला, आगे आने वाले इकोनॉमिस्ट ने बोला। ठीक है, और उन्होंने जो हमारे स्मिथ बाबा ने जो डेफिनेशन दी उसको क्रिटिसाइज किया, उसको बोला कि सिर्फ पैसा कमाना, पैसे को क्रिएट करना, उसको ग्रो करना ही इकोनॉमिक्स नहीं है। पैसे से जो आपको बेनिफिट मिल रहा है, पैसा कमा क्यों रहे हो, पैसा चाहिए क्यों, ताकि ऐशो आराम में लगाओगे। ठीक है, ऐशो आराम में लगाना मतलब आप अपना वेलफेयर कर रहे हो। ठीक है, एसी में रह रहे हो तो सुख किसको मिल रहा है, आपको सुख मिल रहा है, आपके फायदे के लिए, आपके बेनिफिट के लिए। तो वो जो वेलफेयर हो रहा है आपका, जो बेनिफिट हो रहा है आपको, वो भी इकोनॉमिक्स के अंदर में आएगा, सिर्फ और सिर्फ पैसा नहीं आएगा। तो इस ग्राउंड में आगे वाले जो हमारे फिलोसोफर्स हुए, जो इकोनॉमिस्ट हुए, यहाँ पे आपको नाम दिख जाएगा रस्किन, वॉलरस, ठीक है, डिकेंस वगैरह, इन्होंने इस फॉलोइंग ग्राउंड पे जो ऊपर वाली वेल्थ की डेफिनेशन थी जो हमारे स्मिथ बाबा ने दी थी और जेबी से बाबा ने दी थी, उनको उन्होंने क्रिटिसाइज किया और बोला according to critics economics is a decimal science, gospel of man one, bread butter science, uncompleted science etcetera. उन्होंने बोला कि जो आप बोल रहे हो कि इकोनॉमिक्स एक वेल्थ की साइंस है, वो पूरी नहीं है, वो एक अनकम्प्लीटेड है। Wealth is of no use unless it satisfied human wants, ठीक है। वेल्थ को अगर तुम बोलोगे कि भैया पैसा ही इकोनॉमिक्स है तो रख दो पैसा को तिजोरी में और बोलो इकोनॉमिक्स सीख गया, इकोनॉमिक्स समझ गया। जब तक वो पैसा यूज नहीं होगा, आपके काम नहीं आएगा, तब तक क्या मतलब है उस पैसे का? कोई मतलब है नहीं सर, मतलब तो कुछ नहीं है। अगर हम एक करोड़ रुपए भी कमा के लाते हैं और उसको मैं एक ऐसी तिजोरी में डाल देता हूँ जिसका पिन पासवर्ड मैं भूल गया या उसकी कोई चाबी नहीं है, तो मुझे बताओ क्या वो उस एक करोड़ रुपए का कोई मतलब है? नहीं, उस एक करोड़ रुपए का कोई मतलब नहीं है। अगर मेरे हाथ में दस रुपए भी है जिसको मैं खर्चा कर सकता हूँ, तो वो उस एक करोड़ से कई बड़ा है जिसको मैं कभी देख नहीं सकता, कभी खर्चा नहीं कर सकता, किसको यूज ही नहीं कर सकता। तो क्या वेल्थ ही इकोनॉमिक्स है ये बोलना सही है? नहीं। वेल्थ को यूज कैसे करें, ठीक है, ह्यूमन की वांट्स को कैसे सेटिस्फाई करें, जब तक वेल्थ उस चीज में काम नहीं आएगा इकोनॉमिक्स का पर्पस पूरा नहीं होता। ये बोला आगे के आने वाले फिलोसोफर्स ने, और उन्होंने इस बात को, वेल्थ डेफिनेशन को क्या किया, क्रिटिसाइज किया, बोला कि जो आप बोल रहे हो वो पूरी तरीके से सही नहीं, ठीक है। लोगों का सोचने का दायरा बढ़ा और उन्होंने एक प्रॉब्लम, एक डेफिनेशन को क्रिटिसाइज किया और आगे वो आए और उन्होंने दिया वेलफेयर सेंटर्ड डेफिनेशन, ठीक है। एक क्रिटिसिज्म क्या था, this definition is not much of importance to a man and his welfare, यानी वेलफेयर की कहीं भी बात नहीं है। तो फिर जो आगे आए हमारे अगले economist, this definition was given by कौन, एल्फ्रेड मार्शल, नाम तो सुना ही होगा। A follower of Adam Smith in his famous book Principles of Economics और Principles of Political Economics published in 1870, ठीक है, in which Marshall corrected the mistakes of Adam Smith and gave his own point of view, ठीक है। उन्होंने जो पुराने वाले थे हमारे स्मिथ बाबा, उनकी जो गलतियों को कुछ सुधारा और एक अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिया कि इकोनॉमिक्स मतलब क्या, जिन्होंने उन्होंने ये बात करी, डेफिनेशन दी कि economics is the study of mankind in ordinary business of life, it examines that part of individual and social action which is most closely connected with the attainment and with the use of material requisite of well-being। यानी सिर्फ उसे पैसा कमा लिया, पैसा रख लिया, मैनेज कर लिया, यही इकोनॉमिक्स नहीं है। जब तक आपके वो काम नहीं आ रहा है भैया, तो ऐसे पैसे का क्या मतलब, ठीक है। जिस पैसे से किसी का भला ना हो सके उस पैसे का क्या मतलब। यहाँ पे जब भी कभी, बहुत ही प्रैक्टिकल चीज है कि जब भी कभी कोई हमारे से पैसा मांगता है, ठीक है, अगर कोई बेगर है आपसे पैसा मांग रहा है, ठीक है, और आप उसको पैसा देते हो तो क्या बोलता है, भगवान तेरा भला करे, ठीक है। यही चीज, ठीक है, यही चीज अपनी अपनी बुक में अल्फ्रेड मार्शल ने एक्सप्लेन करने की कोशिश की कि ऐसे पैसे का क्या मतलब जो वेलफेयर में ही आप नहीं लगा सकते हो। समझ में आ गई पूरी कॉन्सेप्ट कि कैसे कैसे डेवलप हो रही इकोनॉमिक्स। पहले वेल्थ में थे, अब वेल्थ प्लस वेलफेयर आ गए, ठीक है, क्योंकि उस पैसे का कोई मतलब नहीं जिसको आप यूज नहीं कर सकते, उसका आप वेलफेयर या अपनी वांट्स को सेटिस्फाई नहीं कर सकते। सिंपल।
According to Alfred Marshall definition, economics is one side study of wealth and other and more important side of study of welfare of a man. ठीक है, इन्होंने ये नहीं बोला कि जो पहले वालों ने बोला था, स्मिथ ने जो बोला था कि वेल्थ इकोनॉमिक्स है वो पूरी तरीके से गलत नहीं है। हाँ, इसमें उन्होंने अपना वेलफेयर वाला पॉइंट ऑफ व्यू भी ऐड किया। इन्होंने बोला कि इकोनॉमिक्स अगर एक तरफ अपन वेल्थ के रूप से पढ़ रहे हैं तो दूसरी तरफ हमको वेलफेयर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी पढ़ना समझना जरूरी है। क्लियर हो गया, समझ में आ गई होगी। अब ये जो आगे वाले पॉइंट है ना आपके लिए पूरे चिल्लर हो जाएंगे क्योंकि अब आपको बेसिक एक अंडरस्टैंडिंग मिल गई है। देखते हैं, according to definition economics is a social science. ठीक है, very good. Goods are classified into two categories, material और immaterial. According to Alfred Marshall, economic is a normal science. The top priority is given to a man or welfare of a man. Second priority is given to the wealth. Marshall enhanced the status of men from economic man to a social man. Economic related only some material goods which promote the human welfare. Simple simple बात है। अब इनका भी क्रिटिसिज्म हुआ, ठीक है, अब इनका भी यहाँ पे क्रिटिसिज्म हुआ। अब इनका किन बातों पे क्रिटिसिज्म हुआ? अब जो आगे के आ रहे हैं हमारे इकोनॉमिक्स फिलोसोफर्स, उन्होंने बोला कि वेल्थ है इकोनॉमिक्स, समझ में आ गया। वेल्थ अगर किसी काम में हमारे नहीं आए तो भी वो कोई मतलब का नहीं है, तो वेलफेयर भी आपने इकोनॉमिक्स में चिपका दिया, ये चीज भी समझ में आ जाए। बट वेलफेयर यानी कितना वेलफेयर? वेलफेयर मतलब क्या, जो हमारी सेटिस्फैक्शन है, ठीक है, जो हमको सेटिस्फैक्शन मिल रहा है वही क्या है, वेलफेयर हो रहा है, ठीक है, जो हमारी वांट्स है वो हमारी सेटिस्फाई हो रही है, तो क्या है, हमको वेलफेयर हो रहा है। क्लियर बात है। अब बोला कि वेलफेयर मतलब आप किसको वेलफेयर बोलोगे, क्योंकि ह्यूमन की वांट्स तो अनलिमिटेड है, कितने वांट्स को सेटिस्फाई करोगे इसका भी तो कुछ स्टडी करो, ठीक है, इसके बारे में भी सोच विचार होना चाहिए कि भैया ह्यूमन वांट्स क्या है, किस तरीके से आप उसको पूरी करोगे, ठीक है। वेल्थ से वेलफेयर होना चाहिए, बट कितनी वेल्थ का वेलफेयर होना चाहिए, कितना परसेंट वेलफेयर होना चाहिए, कब वेलफेयर नहीं होना चाहिए, कैसे नापोगे, कैसे इस चीज को बोलोगे, ठीक है। क्यों? क्योंकि आपके पास जो रिसोर्सेज है, इन्होंने दिया कि रिसोर्सेज जो है वो लिमिटेड है। रिसोर्सेज क्या है, स्केयर है। किन चीजों को आप फुलफिल करोगे, किन को छोड़ोगे, किस तरीके से आप प्रॉपरली चीजों को मैनेज करोगे, इसके बारे में भी तो ध्यान दो। क्योंकि ऐसा तो हो नहीं सकता कि आपके पास जितना का जितना पैसा है सारा का सारा आप यूज कर लो और बोल लो कि भैया मैं फुल्ली सेटिस्फाइड हूं, मुझे जीवन में अब और कुछ चाहिए नहीं। तो भैया साधु महात्मा तो आप हो नहीं कि आपको जीवन में कुछ चाहिए नहीं। हर किसी की वांट्स होती है, वांट्स को, सारी वांट्स को आप फुलफिल नहीं कर सकते क्योंकि स्केरसिटी जो है, ठीक है, जो रिसोर्सेज है स्केयर है, लिमिटेड है। तो अब इन्होंने ये और एक नया एंगल यहाँ पे दिया कि आप जो बोल रहे हो वेलफेयर वेल्थ वो भी ठीक है, बट स्केरसिटी के बारे में भी सोचो। और उस ग्राउंड पे, ठीक है, उस ग्राउंड में हमारे रॉबिन्स भाई साहब, ठीक है, लायनल रॉबिन्स भाई साहब ने क्रिटिसाइज किया वेलफेयर डेफिनेशन को। क्या क्या इन्होंने बोला? तो according to Robbins welfare definition is uncompleted definition है, ठीक है। According to Robbins economist must economics must be neutral between ends. According to Robbins economist must be a describer and not a describer. फिर Marshall neglected some material goods which do not promote human welfare but these are also produce, exchange and consume, so they also come under the subject matter of economics, for example cigarettes and alcoholic product, ठीक है। अब यहाँ पे इन्होंने बोला कि जो मार्शल भाई साहब थे उन्होंने कुछ मटेरियल गुड्स को, ऐसे गुड्स जो बन तो रहे हैं बट वो ह्यूमन वेलफेयर को जो है भैया ह्यूमन के किसी भी वेलफेयर में काम नहीं आ रहे, बट उसको भी आपने यहाँ पे कोई चर्चा ही नहीं की है यहाँ पे, ठीक है। जो गुड्स अपन प्रोड्यूस कर रहे हैं, एक्सचेंज हो रहा है, कंज्यूम हो रहा है, ठीक है, जो गुड्स हैं प्रोड्यूस हो रहे हैं, एक्सचेंज हो रहे हैं और कंज्यूमर हो रहे हैं, so that they also come under the subject matter of economics, ठीक है। अब जो सिगरेट इंडस्ट्री है, टबैको इंडस्ट्री है, लिकर इंडस्ट्री है, बहुत बड़ी इंडस्ट्री है, बहुत से लोगों को एम्प्लॉयमेंट भी मिल रहा है, ठीक है, अच्छी खासी सेल्स होती हैं, ठीक है। लॉकडाउन के टाइम में तुम लोग को भी पता होगा कि भैया लिकर की सेल्स क्या गई थी, और एक टाइम पे जीडीपी को पुश किसान और लिकर वालों ने ही किया था, ठीक है। तो इस चीज को भी आप इग्नोर नहीं कर सकते। बट क्या इन चीजों से वेलफेयर हो रहा है क्या? सर वेलफेयर तो नहीं हो रहा है, बट क्या ये कंट्री में कंट्रीब्यूट कर रही है, मनी का इनफ्लो इस चीजों से आ रहा है? बिल्कुल आ रहा है। तो भैया जब ये वेलफेयर की बात ही नहीं कर रहे हैं, बट इसमें वेल्थ इंक्लूडेड है, ठीक है, कंट्री की जीडीपी में इनका कंट्रीब्यूशन है, तो फिर ये चीज तो आपकी डेफिनेशन में मिसिंग है, क्योंकि आप बोल रहे हो कि पैसे से इंसान का भला होना चाहिए, पर इन चीजों से तो भला नहीं हो रहा है, बट ये कहीं ना कहीं तो कंट्रीब्यूशन अपना दे रही है कंट्री की ग्रोथ में, इकोनॉमी की ग्रोथ में, तो ये चीज तो आपकी आधी डेफिनेशन हो गई वेलफेयर की, इस चीज को भी लेके आओ। तो ये जो सारी पॉइंट है, छोटी छोटी बारीकियां पकड़ी अपने रॉबिन्स भाई साहब ने, और उन्होंने बोला कि अब मैं डेफिनेशन देता हूं जो अब परफेक्ट डेफिनेशन होगी इकोनॉमिक्स की उस टाइम की, ठीक है। फिर उनको भी आगे क्रिटिसाइज किया गया कि आपने भी ये चीजें छोड़ दी महाशय, इसको भी इंक्लूड करो। बट अभी अपन पढ़ेंगे स्केर्सिटी सेंटर डेफिनेशन, जो कि किसने दिया था, लायनल रॉबिन्स ने दिया था अपनी फेमस बुक में, essay on the nature and significance of economic science, published in the year 1932। According to Robbins, इन्होंने बोला कि economics is a science which studies human behaviour as a relationship between ends and scarce means which have alternative uses, ठीक है। ये क्या बोल रहे हैं यहाँ पे कि इकोनॉमिक्स एक स्टडी है, किसकी स्टडी है? ह्यूमन वांट्स की, ठीक है, और जो स्केयर मीन्स है उनके बीच की, और उनके क्या अल्टरनेटिव यूजेस निकाले जा सकते हैं उसकी बीच की स्टडी को क्या बोलते हैं, इकोनॉमिक्स बोलते हैं। अब अकॉर्डिंग टू अबव डेफिनेशन जो वांट्स है भैया अनलिमिटेड है, रिसोर्सेज लिमिटेड है, अल्टरनेटिव जो यूजेस है रिसोर्सेज के लिमिटेड है। जैसे भैया दूध है, दूध को आप डायरेक्टली कंज्यूम कर सकते हो, उसमें चाय पत्ती मिला के चाय बना के पी सकते हो, पनीर निकाल सकते हो, घी निकाल सकते हो, तो बहुत सारे अल्टरनेटिव यूजेस आपके पास है। जमा के और कुछ चीजें ऐड करके आइसक्रीम बना के भी खा सकते हो, ठीक है। दिक्कत आती है प्रॉब्लम ऑफ चॉइस की, कि अब आपको चॉइस क्या करना है, आपको चाहिए क्या। एक दूध से आप पचास तरीके की चीजें कर सकते हो। सेम वैसे ही जैसे अगर आप एक गाड़ी ले लेते हो तो गाड़ी को आप खुद भी यूज कर सकते हो, रेंट पे भी दे सकते हो, ठीक है, बट आपको किस तरीके से कौन सी चीज आपको ऑप्ट करनी है, प्रॉब्लम यहाँ पे चॉइस की आती है। तो ये चीजें भी इन्होंने कवर की अपनी डेफिनेशन में। मेरिट्स क्या क्या थे, मेरिट्स क्या क्या थे, यानी क्या क्या अच्छी बातें थी स्केर्सिटी सेंटर डेफिनेशन की, कि according to this definition economics is an analytical science. इन्होंने बोला economic turned into universal science, according to Robbins it is a positive science और न्यूट्रल बिटवीन एंड्स। अब इनको भी क्रिटिसाइज किया गया, ठीक है। क्या क्या क्रिटिसिज्म मिला कि भैया जो आप ये यूनिवर्सल साइंस यूनिवर्सल साइंस बोल रहे हो ना, नहीं है universal science, not applicable to developed countries. Developed countries में भैया एप्लीकेबल नहीं होती, क्योंकि उनको जो सारी चीजें चाहिए उनको कहीं ना कहीं से वो चीजें मिल जाती हैं। तो ये यूनिवर्सल साइंस आप बोल रहे हो, यूनिवर्सल साइंस मतलब क्या, जो पूरे ग्लोब में, ठीक है, पूरे यूनिवर्स में सेम जैसे लग रहा है, तो ये तो लग ही नहीं रहा है। फिर Not applicable to communist या डिक्टेटरशिप कंट्री, तो भैया डिक्टेटरशिप कंट्री और कम्युनिस्ट कंट्री पे भी जैसे चाइना, इन सब चीजों पे बहुत ज्यादा एप्लीकेबल नहीं होता है। क्यों? क्योंकि लोगों को उतना ही दिया जाता है जितना जो वहां पे जो डिक्टेटर बैठा है उसको चाहिए। लोगों की कोई वहां पे खुद से वो चॉइस नहीं कर सकते, खुद उनकी डिमांड नहीं कर सकते, तो जितने उनको मिल रहा है वो उतने में ही खुश है, ठीक है, ये चीज होती है वहां पे। It is not applicable to developing countries like India, it is like an old wine in a new bottle, और it also neglects the dynamic concepts, ठीक है। अब ये जो बहुत डायनामिक कॉन्सेप्ट्स है, आगे के कॉन्सेप्ट है, इसको ये भैया क्या कर रहा है, इग्नोर कर रहा है। डायनामिक कॉन्सेप्ट जैसे क्या, ग्रोथ की अब इन्होंने बात की कि भैया ठीक है हम समझ गए, रिसोर्सेज कम है, यूटिलाइज करना है प्रॉपर, पर हमको ग्रोथ भी चाहिए कहीं ना कहीं। ऐसे ही थोड़ी ना है कि जहाँ पे जिस लेवल पे अपन आज बैठे हैं वहीं अपने को बैठना है। तुम भी जैसे फाउंडेशन पढ़ रहे हो, तुम्हारी भी इच्छा है कि आगे इंटरमीडिएट जाओ, फिर फाइनल पे जाओ, डिग्री लो, फाउंडेशन पे ही थोड़ी ना बैठे रहना है जिंदगी भर। तो भैया ग्रोथ की बात करो, इकोनॉमिक्स इकोनॉमिक्स कर रहे हो, वेल्थ बात कर रहे हो, वेलफेयर बात कर रहे हो, वेलफेयर को कैसे बढ़ाना है नहीं बात कर रहे, स्केर्सिटी को कैसे कम करना है, रिसोर्सेज को और कैसे अच्छी तरीके से यूज करना है, ठीक है, उसमें कैसे ग्रोथ लेके आनी है, ये बात कर ही नहीं रहे हो। इतना डायनेमिक कॉन्सेप्ट है, बात ही नहीं कर रहे हो कहीं, अब करो। तो भैया इन्होंने बात की, किनने बात की, जे एम कीन्स और पॉल ए सैमुअल्सन, ठीक है, पॉल ए सैमुअल्सन और जे एम कीन्स ने बात की। इन्होंने भैया बुक लिखी, book written by Samuelson was Economics and Introductory Analysis, जो कब आई 1948 में, ठीक है, इंडिया के इंडिपेंडेंस से जस्ट एक साल बाद ये book I. In this book he gave new definition of economics, और इसमें अपन ने इन्होंने न्यू डेफिनेशन दी इकोनॉमिक्स की, जो बेसिकली था क्या, वेल्थ इंक्लूड कर देंगे, वेलफेयर इंक्लूड कर देंगे, स्केर्सिटी इंक्लूड कर देंगे और ग्रोथ का तड़का मार देंगे, सारी चीजें इंक्लूड करके अपना तड़का मार के नई डेफिनेशन दे देंगे। क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, Economic is the study of how man and society choose with और without use of money, money यानी वेल्थ वाली चीज आ गई, to employ the scarce productive resources, scarcity की बात आ गई, that would have alternative uses to produce various commodities over time for distribution them for consumption now और in future among the various person और ग्रुप इन the society. अब कंजम्पशन की यहाँ पे बात कर रहा है तो वेलफेयर वाली यहाँ पे चीजें आ गई। It analyses the cost and benefits of improving pattern और रिसोर्स एलोकेशन। मैंने क्या बोला था, वेल्थ इंक्लूड कर देंगे, वेलफेयर कर देंगे, स्केर्सिटी डाल देंगे, थोड़ा सा ग्रोथ का आखिरी में तड़का मार के नई डेफिनेशन परोस देंगे, हुआ वो चीज, ठीक है। मेन वगैरह की बात करी यहाँ पे, मनी की बात करी, वेल्थ कवर हो गया। उसके बाद कंजम्पशन की बात करी, ह्यूमन सेटिस्फेक्शन, वांट, वो सारी चीजें कवर हो गई। स्केयर यहाँ पे बात हो गई, स्केर्सिटी की चीजें यहाँ पे आ गई, और आखिरी में बता दिया एनालिसिस है कॉस्ट बेनिफिट, इंप्रूविंग पैटर्न और रिसोर्स एलोकेशन। इस तरीके से कॉस्ट को ध्यान में रखते हुए, बेनिफिट को ध्यान में रखते हुए अपने को ग्रोथ करनी है, रिसोर्सेज को कैसे एलोकेशन लगानी, ग्रोथ का तड़का भी यहाँ पे मार दिया। और एक परफेक्ट जो है इकोनॉमिक्स की डेफिनेशन आज के टाइम में जो अपन स्टडी कर रहे हैं वो इस तरीके से सामने है। पहले माइंडसेट क्या था, घर को मैनेज करना है, घर को मैनेज करने के लिए चाहिए रिसोर्सेज, रिसोर्सेज कहाँ से आएंगे, मनी से, मनी यानी वेल्थ, ठीक है। तो वेल्थ को समझ लिया, वेल्थ को मैनेज कर लिया यानी इकोनॉमिक्स हो गई। फिर बोले कि ऐसा पैसा किस काम का जिससे लोगों का भला ही नहीं हो सके, तो वेल्थ के साथ वेलफेयर को भी जोड़ दिया। फिर बोला भैया हर जरूरी थोड़ी ना है कि अपन हंड्रेड परसेंट चाहे तो वेलफेयर कर दें हम, क्यों, क्योंकि रिसोर्सेज हमारे पास स्केयर है, जरूरी नहीं है जो चाहे वो कर लें, स्केरसिटी जोड़ दिया। अब बोला भैया स्केरसिटी की बात कर रहे हो, ग्रोथ की कब बात करोगे, हर कोई चाहता है कि जीवन में बढ़े, ग्रोथ कैसे होगी यह तो बताओ, तो वो भी यहाँ पे इन्होंने बता दिया। क्लियर हो गया? तो इस तरीके से जो है डिफरेंट डिफरेंट टाइम सेगमेंट्स में हमको डिफरेंट डिफरेंट जो डेफिनेशंस हमको मिलते गई, 1700 से चालू होते हुए अपना 1948 पे आके ये प्रॉपर चीजें खत्म हुई। तो इस तरीके से बहुत सारी अलग अलग डेफिनेशन हमको मिली। इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में बोला था कि इसको अपन क्या है, इवोल्यूशन ऑफ इकोनॉमिक्स। इकोनॉमिक्स धीरे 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 कैसे ग्रोथ हुआ, कैसे लोगों ने अपना दिमाग लगाया और सोचा कि क्या और चीजें अपन इसके अंदर स्टडी कर सकते हैं, क्या और चीजें इसमें इंक्लूड होनी चाहिए जो पहले नहीं थी, और इस तरीके से जो आज हमको मॉडर्न डे इकोनॉमिक्स देखने को मिलता है, टोटल डेवलपमेंट इस टाइप से इनका हुआ है। क्लियर हो गया? बस अब अब डेफिनेशन में और क्या सारी बातें हैं उसको थोड़ा सा डिस्कस अपन कर लेते हैं, देखते हैं क्या लिखा है। सबसे पहले, Like the scarcity definition, it also accepts the unlimited want and limited resources which have alternative uses. ठीक है, scarcity की बात यहाँ पे ये कर रहे हैं, एक्सेप्ट कर रहे हैं। According to Samuelson, the problem of scarcity of resources not only confined to present but also to the future. Future में भी अपने को देखना है, present तक ही सीमित नहीं है। It means he introduced the concept of time element. Time element की इन्होंने बात की। यहाँ पे बोल रहे थे ना स्टार्टिंग में कि भैया इकोनॉमिक्स एक डायनामिक कॉन्सेप्ट है, बहुत बड़ी चीज है, आप बहुत सारे एलिमेंट्स मिस कर रहे हो, तो उन्होंने टाइम एलिमेंट यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया। He also adopted a dynamic approach to study economics, considering economic growth as an integral part of economics. Growth कैसे चाहिए इसके बारे में बात की। फिर this definition includes Marshall's welfare definition and Robbins scarcity definition. ठीक है, वेल्थ को भी इंक्लूड कर दिया, स्केर्सिटी को भी इंक्लूड कर दिया। स्केर्सिटी में ऑलरेडी वेलफेयर वाला पार्ट था, ग्रोथ का अपना तड़का लगाया, टाइम एलिमेंट बताया, बोला कि भैया सिर्फ और सिर्फ प्रेजेंट की नहीं फ्यूचर की भी बात करनी है, आगे का भी सोचो, बड़ा भी सोचो, और अपनी एक नई डेफिनेशन मस्त तरीके से सरका दी। ठीक है, जो क्या बन गई, ग्रोथ सेंटर डेफिनेशन, जो कि इन्होंने दिया था जे एम कीन्स और पॉल ए सैमुअल्सन। ठीक है, क्लियर हो गया? हाँ जी सर, क्लियर हो गया। नेक्स्ट जो टॉपिक है तुमको दिख रहा होगा सब्जेक्ट मैटर ऑफ इकोनॉमिक्स, जो अपन आज नहीं डिस्कस करेंगे, इसको डिस्कस करेंगे नेक्स्ट क्लास में। ठीक है, ऑलरेडी मेरे हिसाब से इतनी सारी डेफिनेशन, पूरी स्टोरी तुमने समझी है, थोड़ा अभी हैवी हो गया होगा, दो मिनट बस वीडियो को एक बार बंद कर लेना एंड होने के बाद, और एक बार प्रॉपरली रिवाइज कर लेना। क्लियर हो गया? हाँ जी सर, क्लियर हो गया। तो विद दिस आज की इस क्लास को मैं यहीं पे करता हूं और आपसे मैं और आपसे मैं बोलता हूं
खत्म, bye bye, tata, good bye.
मिलूंगा आपसे नेक्स्ट क्लास में, और नेक्स्ट क्लास में हम बहुत सारे मजेदार टॉपिक्स देख रहे होंगे, बट तब तक के लिए।
तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, पांच हजार लौटे दिख जाना चाहिए। ये चार हजार के लिए मैं यहाँ पे नहीं खड़ा हूँ, पूरा साल मेहनत करता हूँ आपके लिए बेटा। ऐसा नहीं चलेगा, ऐसा नहीं चलेगा। लाइक ठोकी दबा के, लाइक ठोकिए।